कर्नाटक में कोरोना के नए वेरिएंट ओमिक्रॉन के दो मामले सामने आने के बाद तनाव का माहौल बना हुआ है। कर्नाटक सरकार ने इन मामलों को देखते हुए अब सुरक्षा उपायों की घोषणा की, जिसमें मॉल, सिनेमाघरों में जाने वाले लोगों के लिए टीके की दोनों खुराक अनिवार्य की गई है। साथ ही स्कूल, कॉलेज जाने वाले छात्रों के अभिभावकों के लिए भी ये नियम लागू कर दिए गए हैं। इसके अलावा राज्य सरकार ने हवाई अड्डों पर अंतर्राष्ट्रीय यात्रियों की जांच तेज करने का भी आदेश दे दिया है। साथ ही शिक्षण संस्थाओं को अपने सार्वजनिक कार्यक्रम को स्थगित करने के लिए भी कहा गया है। सभाओं, बैठकों, सम्मेलनों में शामिल होने वाले लोगों की संख्या 500 तक सीमित करने का भी आदेश जारी कर दिया गया है। एक बार फिर से तस्वीरें भयावह होती हुई नजर आ रही है। कर्नाटक सरकार हाई अलर्ट पर नजर आ रहा है। दरअसल दो मामले सामने आए थे कर्नाटक में ओमिक्रॉन के, तो ऐसे में तनाव की स्थिति लोगों के बीच बनी हुई है। लोग डरे हुए हैं क्योंकि दूसरी लहर में हालात बद से बदतर हो गए थे, तो ऐसे में लोग वही तस्वीरें दोबारा नहीं देखना चाहते। इसी वजह से सरकार भी पूरी तरह से अलर्ट है। मुख्यमंत्री बसवराज बोम्मई ने राज्य में ओमिक्रॉन स्वरूप के दो मामलों का पता चलने के बाद शुक्रवार को विशेषज्ञों, वरिष्ठ मंत्रियों और अधिकारियों के साथ बैठक की है। राजस्व मंत्री आर अशोक ने कहा है कि कर्नाटक में कोरोना वायरस के ओमिक्रॉन स्वरूप के दो मामले सामने आए हैं और पूरे विश्व में करीब 400 मामले सामने आए हैं। अभी इन मामलों पर कोई आधिकारिक अध्ययन नहीं है, लेकिन उपलब्ध अनौपचारिक सूचनाओं के अनुसार संक्रमण बहुत तीव्र नहीं है, लेकिन फिर भी हमें सावधान रहना है, जागरूकता रखनी है और सोशल डिस्टेंसिंग जरूरी है, मास्क जरूर लगाएं। तमाम हिदायत जो है सरकार दे रही है, चाहे वो राज्य सरकार हो चाहे वो केंद्र सरकार हो, हमें उस पर पूरी तरह से ध्यान रखना है और उसी मुताबिक आगे बढ़ना है। भीड़ भाड़ वाले इलाकों से बचना है। साथ ही अगर बेहद जरूरी ना हो तो घरों से बाहर ही ना जाएं। जो नौकरी पेशा लोग हैं, जो स्टूडेंट हैं, जो शैक्षणिक संस्थाओं में जाते हैं, उनको खास ध्यान रखने की जरूरत है। ये संक्रमण बहुत तेजी के साथ फैलता है, नया वेरिएंट, हालांकि इसमें डेथ रेट कम है। अभी जो अध्ययन किया गया है उसके द्वारा यही पता चला है कि डेथ रेट बेहद कम है, लेकिन उसके बावजूद भी हमें ढिलाई नहीं दिखानी है। जागरूकता, सतर्कता बेहद ज्यादा जरूरी है।